हेलो गाइस, तो आज मैं आपको Bsc 3rd year Foundation Course के अंतर्गत पेपर फर्स्ट हिंदी के वेरी Important MCQs बताने जा रही हूँ। सो गाइस, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं। Once again welcome back my YouTube channel Botany Adda में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए गाइस, आपको क्या करना है, हिंदी हो या फिर इंग्लिश हो, सभी में आपके जितने भी चैप्टर हैं इंग्लिश में और हिंदी में, सबसे पहले आपको चैप्टर के नेम याद करने हैं और उसके बाद उन चैप्टर को लिखने वाले जो राइटर हैं उनके नेम याद करने हैं। अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए अब मैं आपको MCQs बताती हूँ। सबसे पहला है, मेरे सहयात्री यात्रा वृत्तांत के लेखक हैं। तो मेरे सहयात्री जो कि एक यात्रा वृत्तांत है और उसके जो लेखक हैं वो हैं अमृतलाल बेगड़। ठीक है, तो इस टाइप से हर यूनिवर्सिटीज़ में क्वेश्चन आते हैं। कभी-कभी चैप्टर का नाम दे दिया जाता है और उसके राइटर का नाम पूछा जाता है, और कभी-कभी राइटर का नाम दे दिया जाता है और उस चैप्टर का नाम पूछा जाता है। तो आपके जो हिंदी में जितने भी चैप्टर हैं उन सभी के नाम और उनको लिखने वाले राइटर के नाम आपको अच्छे से याद करने हैं। उसके बाद सेकंड जो क्वेश्चन है वो है मेरे सहयात्री है। तो मेरे सहयात्री जो है वो एक निबंध है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है, अमृतलाल बेगड़ जी ने किसे मोक्षदा कहा है? तो इसका आंसर है नर्मदा। नर्मदा नदी जो है उसको अमृतलाल बेगड़ जी जो है उन्होंने मोक्षदा कहा है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा का उद्गम स्थल है। तो नर्मदा का उद्गम स्थल है अमरकंटक। फिर है दोनों तटों को मिलाकर बेगड़ जी ने कुल कितने किलोमीटर की यात्रा की? तो इसका आंसर है 2624, यानी कि 2624 दोनों तटों को मिलाकर बेगड़ जी ने कुल यात्रा की। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, छिपा शिल्प कहाँ प्रेजेंट है? यानी कि जो छिपा शिल्प है वो कहाँ प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है उज्जैन। उसके बाद नेक्स्ट है, सामुलिया शिल्प कहाँ प्रसिद्ध है? तो जो सामुलिया शिल्प है वो बुंदेलखंड में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट है, तिलंगा शब्द किस अंचल में प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है बघेलखंड। नेक्स्ट है, सुरेती क्या है? तो सुरेती जो है वो एक भित्ति चित्र है। उसके बाद है, कंघी बनाने का श्रेय किस जनजाति को जाता है? तो जो बंजारा जनजाति है उसको कंघी बनाने का श्रेय जाता है। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट है, लोकोक्ति होती है। तो जो लोकोक्ति होती है गाइज वो एक उक्ति होती है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट है, ईंट का जवाब पत्थर से देना है। तो इसका आंसर है, ईंट का जवाब पत्थर से देना जो है वो एक मुहावरा है जिसका अर्थ होता है मुंह तोड़ जवाब देना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनसंचार का सबसे प्रभावी माध्यम है। तो इसका आंसर है दूरदर्शन। नेक्स्ट है, जनसंचार माध्यम का इंग्लिश नेम है। अंग्रेजी नेम जो है वो जनसंचार का है मास मीडिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो का आविष्कार किया, किसने रेडियो का आविष्कार किया? तो इसका आंसर है मार्कोनी। मार्कोनी जो साइंटिस्ट थे इन्होंने रेडियो का आविष्कार किया था। नेक्स्ट है, भारतीय प्रसारण सेवा की स्थापना हुई। तो 1923 में भारतीय प्रसारण सेवा की स्थापना हुई। नेक्स्ट है, भारत में दूरदर्शन का सर्वप्रथम आगमन हुआ। तो 1959 में दूरदर्शन का आगमन हुआ। फिर है, फेसबुक लॉन्च किया गया। तो फेसबुक जो है वो 2004 में लॉन्च किया गया। नेक्स्ट है, कठपुतली का खेल किस संचार के अंतर्गत शामिल है? तो अंतर्व्यक्ति संचार जो है उसके अंतर्गत कठपुतली का खेल शामिल है। भारत में रेडियो सबसे पहले प्रसारण की तिथि है। तो इसका आंसर है 23 जुलाई 1927, ठीक है। टूटते हुए के रचनाकार कौन हैं? तो टूटते हुए जो कहानी है उसके रचनाकार हैं सुरेश शुक्ल चंद्र। टूटते हुए की विधा क्या है? तो टूटते हुए जो कहानी है उसकी विधा है एकांकी। टूटते हुए एकांकी किस सन में प्रकाशित हुई? तो 1977 ईस्वी में ये जो एकांकी है प्रकाशित हुई, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है, डॉक्टर चंद्र ने कितनी एकांकी लिखी? तो इसका करेक्ट आंसर है 3। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माँ डॉट ला डॉट बा का पूरा नाम है। तो इसका पूरा नाम है महारानी लक्ष्मीबाई। नेक्स्ट है, संक्षिप्ति को परिभाषित कीजिए। तो किसी भी नाम स्थान के बदले उसका प्रथम अक्षर से प्रस्तुत करना संक्षिप्ति कहलाता है, ठीक है। कभी-कभी 1 मार्क्स के लिए संक्षिप्ति की डेफिनेशन पूछ ली जाती है। फिर है, मध्य प्रदेश से प्रकाशित होने वाले दो समाचार पत्रों के नाम लिखिए। तो मध्य प्रदेश में प्रकाशित होने वाले समाचार पत्र हैं, सबसे पहला है दैनिक भास्कर और दूसरा है दैनिक पत्रिका। नेक्स्ट है, कंप्यूटर के जनक किसे माना जाता है? तो वेरी इंपॉर्टेंट MCQs है गाइज ये। कंप्यूटर का जो आविष्कार किया वो साइंटिस्ट थे चार्ल्स बेबेज, ठीक है। नेक्स्ट है, टीवी के आविष्कार किसने किया? तो जो टीवी है उसका आविष्कार किया वेयर्ड नामक साइंटिस्ट ने। हिंगोली नाट्य कहाँ प्रसिद्ध है? तो हिंगोली जो नाट्य है वो बघेलखंड में प्रसिद्ध है। इसके बाद है, स्मरण करने के लिए भेजे गए पत्रों को हिंदी भाषा में कहा जाता है। तो इसका आंसर है अनुस्मारक, ठीक है।
फिर है एक परिपत्र में कितने विषय होते हैं? तो एक जो परिपत्र होता है उसमें टोटल फाइव सब्जेक्ट होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकार किया गया। तो चौदह सितंबर फोर्टीन सितंबर 1949 में भारत के संविधान में हिंदी को राजभाषा के रूप में स्वीकारा गया, ठीक है। उसके बाद है भारत में राष्ट्रभाषा का दर्जा किसे दिया गया? तो खड़ी बोली जो है उसे भारत की राष्ट्रभाषा का दर्जा दिया गया। इसके बाद है हिंदी की लिपि कौन सी है? गाइस वेरी इंपॉर्टेंट MCQs है। हिंदी की जो लिपि है वो है देवनागरी, ठीक है। उसके बाद है भारत की राजभाषा क्या है? तो भारत की राजभाषा हिंदी है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस जो है वो चौदह सितंबर को मनाया जाता है। उसके बाद है सिम कार्ड का दूसरा नाम है, तो सिम कार्ड जो है उसका दूसरा नाम है माइक्रोचिप। नेक्स्ट है सेल्यूलर फ़ोन की स्थापना हुई या सेल्यूलर फ़ोन की शुरुआत हुई। इसका आंसर है सन 1947 में। फिर है अनुवाद का अर्थ होता है, अनुवाद का अर्थ होता है एक भाषा की सामग्री को दूसरी भाषा में रूपांतरित करना। नैतिकता का प्रमुख गुण है, तो नैतिकता का जो प्रमुख गुण है वो आत्मगत गुण है, ठीक है। नेक्स्ट है हिंदू धर्म को एक अन्य नाम से भी जाना जाता है, तो हिंदू जो धर्म है उसे वैदिक धर्म के नाम से भी जाना जाता है। बुद्ध ने दुख निरोध के कितने मार्ग बताए हैं? तो बुद्ध जो थे उन्होंने दुख निरोध के चार मार्ग बताए हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पंचशील का संबंध होता है, तो पंचशील का जो संबंध है वो बौद्ध धर्म से होता है। उसके बाद है सिख धर्म के संस्थापक गुरु कौन थे? तो गुरु नानक जी जो थे वो सिख धर्म के संस्थापक गुरु थे। यीशु के अनुसार सबसे बड़ा दान कौन सा होता है? तो यीशु के अनुसार सबसे बड़ा दान जो होता है वो क्षमा दान होता है। उसके बाद है इस्लाम धर्म के महत्वपूर्ण स्तंभ हैं, तो इस्लाम धर्म के महत्वपूर्ण स्तंभ है नमाज, रोज़ा और हज। इसके अलावा और भी होते हैं गाइस, पर ये जो होते हैं ये मेन मेन इस्लाम धर्म के इम्पॉर्टेंट या महत्वपूर्ण स्तंभ होते हैं, ठीक है। उसके बाद है पिताजी के द्वारा क्रय की गई किस पुस्तक पर गांधी जी की दृष्टि बचपन में पड़ी थी? तो इसका आंसर है श्रवण पितृ भक्ति नाटक, ठीक है। नेक्स्ट है गांधी जी के मतानुसार किस गुण के बिना मुक्ति नहीं मिलती? तो इसका आंसर है नर्मता के बिना, ठीक है। फिर है किस नाटक को देखकर गांधी जी ने बचपन में ही सत्य पालन करने का निश्चय किया था? तो जो हरिश्चंद्र नाटक था उस नाटक को देखकर गांधी जी ने बचपन से ही सत्य पालन करने का निश्चय किया था।
तो गाइज ये हो गए आपके foundation course BSc 3rd year Hindi के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs। इसके बाद मैं आपको इंग्लिश एंड कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट MCQs दूंगी। सो गाइज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और आपको जो भी टॉपिक चाहिए हो वो मुझे नीचे कमेंट करके बताएं। So thank you so much for watching.